ट्रक की चपेट में आने से एक महिला की जान चली गई है हादसे की तस्वीर भी सामने आई है तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि पुल के उपर से ट्रक जा रहा है तभी ये महिला उस ट्रक की चपेट में आ जाती है और इस महिला की जान चली गई आए दिन इस तरह के सड़क हासों में किसी ना किसी की जान जाने की खबर सामने आती है और हादसे की वज़ा सबसे ज्यादा गड़े ही होते हैं इसी तरह से उल्हास्त नगर कैम करमांक एक शहाट फाटक पुल के उपर से गुज़र रही एक महिला ट्रक के नीचे आ गई और घटनास्थल पर ही इस महिला की जान चली गई मिली जानकारे के अनुसार कविता महत्रे अपनी सकूटर से सहाट ब्रिज के उपर से अपने किसी काम्द के लिए जा रही थी और अचानक इस कूटर को ठोकर लगी और ये महिला ट्रक के नीचे आ गई महिला की घटनास्थल पर ही मौत हो गई थी शव को पुलिस ने कल्यान के रुपमनी होस्पिटल में पोस्ट मौटम के लिए भेच दिया है इस मामले में आगे जाच महत्मा फूले पुलिस कर रही है कहा जा रहा है कि शहाट ब्रिज पर गढ़े ही गढ़े हैं जहाँ पर लोगों का बैलेंस बिगड़ जाता है और वह दुरघटना के शिकार हो जाते हैं अस्थानिये लोगों का कहना है कि मनपा प्रशासन को इन गढ़ों को भरना चाहिए लेकिन इस पर कोई ध्यान नहीं दे रहा है और आखिरकार इन ही गढ़ों की वज़े से ट्रक के नीचे आने से एक महिला की जान चली रही